हेलो फ्रेंड्स असलाम अलेकुम आज मैं आपको रेश्मी चिकन बनाने की रेसिपी बताऊंगी बहुत ही सिंपल और इजी वे में और बिल्कुल शादियों वाला रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आएगा तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बहुत ही सिंपल है तो यहां पर सब से पहले हम डालेंगे वन कप दही दही की इतना होना चाहिए कि अच्छे से सारे पीसे स्कोट हो जाए तो यहां पर मैंने वन कप दही लिया है और एक चम्मच भरके मैंने जिंजर का पेस्ट लिया है एक चम्मच ही मैंने गार्लिक पेस्ट यानिक लेसन का पेस्ट और तो जादा भी डाल सकते हैं वन टी स्पून कॉरियंडर पाउडर यारी धनिया पाउडर इसके लावा रोस्टेट क्यूमिन पाउडर या हाफ टी स्पून जाएगा इसमें सॉल्ट आप अपने हिसाब से रखें इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं यहां पर हाफ टी स्पून से थोड़ा सा जादा डाल रही हूँ और यहां पर दो तीन ग्रीन चिलीज हैं इसको मैंने एक्स्ट्रा स्पाइसनिस के लिए एड़ किया है और इसमें बहुत सारा हरा धनिया जाएगा वैसे भी सर्दियों का सीजन है तो हरा धनिया अब अच्छा और इजी ली मिल रहा है और यहां पर मैंने तीन चम्मच क्रीम ली है फ्रेश क्रीम यह त्रीटी स्पून डाली है और इसको अच्छे से हमें हाथ से मिक्स कर लेना है द्यान रहे हाथ अच्छ यहां पर चार कोल अलड़ी गरम कर रखे थे और यहां पर हम में वान टी स्पून से कम इसमें घी डालूंगी और इसको कवर कर दूंगी एक दो मिनिट के लिए इससे का सारा स्मोग जो है वो इसी चिकन में अब्सर्व हो जाए इसको ठक कर हम रख देते हैं एक तरफ और अब हम यहां पर तीन चम्मच बड़े चम्मच हमने यहां पर कुकिंग ओयल गरम करने रख दिया है इसमें हम डालेंगे तीन मीडियम साइस के चॉप्ड अनियन यह रफली कट है क्योंकि अब हमें इसको गोल्डन फ्राय करने के 10-15 मिनिट में हमारी अनियन अच्छे से गोल्डन हो चुकी है अब हम इसमें 10-15-20 कैश्यूज डालेंगे तो यहां पर 15-20 में यहां पर कैश्यूज डाल दी है इसको भी अब हम एक दू मिनिट तक इस्टा फ्राय करेंगे थोड़ा सा गोल्डन कलर हो जाए इनका भी और इसके बाद हम इसको पीस कर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे यह हमारा परफेक्टली कुख हो गया है अब हम इसको पेस्ट बना लेते हैं अब जो बचा हुआ तेल हैं हम उसमें अपना आगे का प्रोसीजर करते हैं तो सबसे पहले हमने यहां पर एक दो ठुकड़े सिनेमन यानिकी डाल चीनी दो तीन हरी लाइची तो तीन तेज पत हम इसमें वही पेस्ट डालेंगे जो अभी हमने प्याज और कैश्यूस का बनाया था अच्छी से चलाते रहें क्योंकि इसमें काजू है तो यह स्टिकी हो जाता है तो इसको चलाना बहुत ज़रूरी है त्याज अल्रेडी कुक्ट है तो इसको हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने में यह 10-15 मिट हो चुके हैं इसको घूंगते हुए और अब हम इसमें जो हमारा मैरिनेट कर रहुए चिकन था वो भी एड़ कर देंगे इसमें ग्रेवी अभी से ही रेश्मी लग रही ह बिल्कुल सॉफ्ट और स्मूध पेस्ट लग रहा है जैसा तीस का नाम ही है रेश्मी चिकन तो वह आपको दिखाए दे रहा होगा जो ग्रेवी में एक स्मूधनेस है अभी हम इसको मिला लेंगे मिलाने के बाद हम 10-15 मिट तक इसको अच्छे से पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर अब हम इसको थोड़ी देर के लिए कवर करके रख देंगे कम से कम 10 मिट के लिए और 10 मिट बाद में आपको खोल के दिखाते हूं यह कैसा हो गया है यह देखिए 10-15 मिट के बाद यह थोड़ा सा ओयल इसका सेपरेट होने लगा है अभी लेकिन थोड़ा सा और इसमें कसर बागी है तो मैं थोड़ा सा इसमें से कुछ और चीज़ें एड करके इसको फिर से कवर करके रखूंगी तो यहां पर मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डा करेंगे अच्छे से मिक्स हो चुका है एक्ट्रा फ्लेवर कसूरी मेती और गरम मसाले से इसका इन्हेंस होगा हम इसको आखरी लास टाइम में इसको एक बार और कवर करके रखेंगे और 10-15 मिनिट के बाद हम इसको चेक करते हैं तो यह देखिए माशालास की शीरी जो है अच्छे से सर्फेस पर ऑईल सेपरेट हो चुका है डाट मींस ग्रेवी इस अलरी पर्फेक्टली कुक्ट इसको मिक्स करते हैं और करते हैं दिशाओ तो यह रेशमी चिकन की रेसिपी हमारे बिल्कुल तयार है आप इसको खाईए और कमेंट में जरूर बताएगा यह और चैनल सब्सक्राइब करें आला हाफिज